हेलो my friends, कैसे हो? आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक देने जा रहा हूं जिससे आप mole concept के किसी भी प्रॉब्लम को बहुत ही इजी सॉल्व कर सकते हैं। तो वो ट्रिक में जाने से पहले हम समझ लें कि ये mole है क्या। तो देखो, बहुत सिंपल है, आप mole के बारे में सब कुछ जानते हो। अगर मैं ऐसे रिलेट करता हूँ उसको, डज़न के बारे में सब लोग जानते हैं, what is dozen here, कि अगर कोई भी आपको बोलता है वन डज़न तो सीधे आपके माइंड में क्या पिक्चर आता है कि उसमें बारह पीस होंगे। तो भाई जो डज़न है वही तो mole है। और वो कैसे? बहुत सिंपल, वन mole में क्या हो गया, सिर्फ नंबर ऑफ पार्टिकल बहुत ज़्यादा हो गया। तो बच्चों का फिर वहाँ पे क्या होता है, माइंड काम करना बंद कर देता है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है। जैसे वन डज़न में ट्वेल्व पीस आपके माइंड में आता है, वैसे ही आज से वन mole बोलते ही आपके माइंड में कितना आना चाहिए, सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री है। Now the question is कि फिर ये चीज़ें कहाँ पे यूज होती है? मैक्रो लेवल पे, जो हम डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं। और ये चीज़ जो है वो माइक्रो लेवल पे बहुत ही स्मॉल, लाइक atom निकालना हो, molecules निकालना हो, आयंस निकालना हो, तो वहाँ पे हम यूज करते हैं। तो ये चीज़ें हमारी आंखों से दूर होती है, इसलिए हमारा माइंड जल्दी इसको एक्सेप्ट नहीं करता है। बट अगर आप ऐसे सोचें कि जो डज़न है वही mole है, ध्यान दे, बोथ are measuring quantity, तो डज़न बोलते ही आपके माइंड में mole आना चाहिए और mole बोलते ही आपके माइंड में डज़न। अगर दोनों का आपने रिलेट कर लिया तो जैसा इसका कैलकुलेशन करते हैं वैसा इसका करेंगे और आपके क्वेश्चन आराम से होंगे। नाउ ये जो सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री है, इसको एवोगाद्रो नंबर भी बोलते हैं और इसको एन ए से भी रिप्रेजेंट करते हैं। और you know कि इसमें six point zero two three होता है, बट कैलकुलेशन को ईजी रखने के लिए हमने सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री लिया है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जो mole है उसी का दूसरा नाम ग्राम atom है। ग्राम डैश atom करके लिखा होगा कहीं पे, तो वो mole को ही कहना चाह रहा है। mole का ही दूसरा नाम ग्राम मॉलिक्यूल है, ग्राम ion है। अगर ये कहीं पे लिखा हुआ है तो डायरेक्टली इसका मतलब है कि आपको mole गिवन है। तो पहला पॉइंट क्लियर हो गया कि डज़न ही mole है। जैसे वन डज़न में ट्वेल्व पीस है, वैसे ही वन mole में सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री पार्टिकल्स हैं। पहले ये हमें क्लियर हो जाना चाहिए। नाउ अब हम बात करते हैं कि mole को कैलकुलेट कैसे करेंगे। तो देखो मैंने लिखा है mole that is nothing but, आपके माइंड में ऑलवेज mole बोलते क्या आना चाहिए, एक दूसरा वर्ड डज़न। जो mole चीज़ है वही डे टू डे लाइफ में हमारे लिए डज़न है। तो इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो ये डिपेंड करेगा कि आपको क्वेश्चन में गिवन क्या है। अगर क्वेश्चन में वेट या मास गिवन है, ध्यान दे chemistry में वेट या मास एक ही बात है। तो अगर आपको जिसका मोल्स निकालना उसके मास या वेट गिवन है तो आपको क्या डिवाइड करना पड़ेगा, एटॉमिक वेट से। अगर atom है तो एटॉमिक वेट से और मॉलिक्यूल है तो उसके मॉलिक्यूलर वेट से आप डिवाइड कर देंगे गिवन वेट में, तो you will get moles. इसलिए शॉर्ट फॉर्म में अब हम कैसे लिखेंगे, W given weight in gram, ध्यान रहे ग्राम में लेना है, डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट, अगर मॉलिक्यूल होगा तो एटॉमिक वेट, अगर atom होगा तो you will get moles. Similarly अगर हमें वॉल्यूम गिवन है एट एस टी पी, तो एस टी पी का मतलब क्या है, standard temperature and pressure, that is fix है। टेम्परेचर हम zero degree Celsius that means two seventy three kelvin लेते हैं और प्रेशर वन ए टी एम लेते हैं, लेकिन जो अभी स्टैंडर्ड है वो वन बार माना जा रहा है। इसकी वजह से वॉल्यूम अब हम कितना लेते हैं, ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन। आप ट्वेंटी टू पॉइंट फोर भी ले लोगे तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा ज़्यादा। तो वॉल्यूम जो गिवन होगा एस टी पी पे, ध्यान रहे कि volume should be at S T P और वो लीटर में लेना है, सो that twenty two point seven से आप डिवाइड करेंगे तो you will get moles. इसलिए शॉर्ट फॉर्म में हमने ऐसे लिखा volume in litre divided by twenty two point seven. अगर नंबर ऑफ पार्टिकल गिवन है तो क्या करना है, Avogadro number that is six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री से आपको क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है, तो आपको मिल जाएगा फिर से क्या, मोल्स, जिसको मैं N number of particle divided by N A Avogadro number. और कभी कभी यहाँ से भी हम निकाल सकते हैं कि अगर आपको molarity that is capital M into volume अगर गिवन हो लीटर में, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे मोलारिटी इंटू वॉल्यूम, तो you will get moles. तो ध्यान दें कि अगर मास गिवन है तो एटॉमिक वेट या मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड करना है, यहाँ डिवाइड है। वॉल्यूम गिवन है एस टी पी पे तो भी डिवाइड करना है ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन से, एक फिक्स नंबर है। पार्टिकल्स गिवन है तो एक fix number six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करना है, तब मोल्स मिलेगा। लेकिन मोलारिटी गिवन है तो उसमें मल्टीप्लिकेशन आ रहा है और that means volume से मल्टीप्लाई करना है, volume should be in litre, तो you will get moles. तो पहले हमें एक आइडिया आ गया कि चार तरीके से हम मोल्स निकाल सकते हैं। सबसे ज़्यादा आपको ये यूज होगा, उसके बाद यहाँ भी यूज हो सकता है, उसके बाद ये यूज होते हैं या फिर ये यूज होंगे। तो चार तरीके हैं मोल्स निकालने के। एक बार हमें mole आ गया तो अब उससे रिलेटेड प्रॉब्लम जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसके लिए मैं देने जा रहा हूँ ट्रिक। Now अब मैं बात करता हूँ tricks की। तो ध्यान से देखो कि tricks का पॉइंट क्या है कि यहाँ पे जो मैंने कैपिटल लेटर में ले रखा है ए बी, वो आपका रिएक्टेंट होगा। मैंने इन जनरल एक रिएक्शन को एज्यूम किया हुआ है, तो ए बी हमारा रिएक्टेंट है, डी ई मेरा प्रोडक्ट है। जो स्मॉल लेटर है ए बी डी ई जो ब्लू कलर से मैंने दिखाया है वो हमारे स्टैक्योमेट्रिक कॉफिशेंट है।
That means जो रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए आगे जो नंबर आएंगे वो हैं। और ये जो मेरा एक्स वाई है ये गिवन mole है जो क्वेश्चन में मोल्स दे देगा या फिर मास दे दिया, वॉल्यूम दे दिया, नंबर ऑफ पार्टिकल दे दिया, मोलारिटी दे दिया, तो कैसे मोल्स निकालेंगे। फाइनली आपको पहले मोल्स में लेके आ जाना है। नाउ उसके बाद अगर हमें एक से ज़्यादा रिएक्टेंट के बारे में इंफॉर्मेशन है, that means ए का भी मोल्स गिवन है, बी का भी, तो यहाँ पे हमें ध्यान देना पड़ेगा कि कोई ना कोई एक पहले रिएक्शन में कंज्यूम हो जाएगा जिसको हम limiting reagent बोलेंगे। तो उसका भी कैलकुलेशन कैसे करेंगे और mole का भी कैलकुलेशन कैसे करेंगे, वो उसके लिए एक वेरी सिंपल ट्रिक है कि आपको जो mole गिवन है, ध्यान दो, आपको जो mole गिवन है एक्स वाई उसको आपको डिवाइड कर देना है जिसका मोल्स गिवन है उसके स्टोइकियोमेट्री से, उसके आगे के नंबर से। इसलिए मैंने ध्यान से देखो दिखाया है, ए का mole अगर एक्स है तो एक्स को मैंने डिवाइड किया उसके स्टोइकियोमेट्री से। वैसे ही बी का मोल्स अगर वाई है तो वाई को डिवाइड किया उसी के स्टोइकियोमेट्री से। ध्यान दे, जिसका मोल्स गिवन है, जिस रिएक्टेंट का मोल्स गिवन है उसके मोल्स को उसके ही स्टोइकियोमेट्री मतलब उसके आगे के जो बैलेंसिंग वाले नंबर है उससे डिवाइड कर देना है। डिवाइड करने के बाद आपको कंपेयर करना है कि इन दोनों में छोटा कौन है, स्मॉल कौन है। तो मैंने सपोज किया कि ये वाला स्मॉल इसलिए इस पर स्टार दिया है, वो आपको क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा कि इन दोनों में स्मॉल कौन है। अगर सपोज करते हैं कि y by B is small, तो जो स्मॉल होगा, जो लेस होगा, वही आपका limiting reagent हो गया। That means जो आपका रिएक्टेंट बी है वो एक limiting reagent है। तो limiting reagent निकालना आ गया। नाउ अब हमें इन सब के mole का कैलकुलेशन कैसे करेंगे या इनके कितने मोल्स बचेंगे उसको कैसे करेंगे, तो जो आपको y by B जो limiting reagent हुआ जिसको आपने डिवाइड करने के बाद कंपेयर किया कि यही लेस है, तो अब क्या करना है आपको, इस y by B को सम में मल्टीप्लाई करना है। ध्यान से देखो, E के सामने भी हमने y by B लिखा, D के सामने भी y by लिखा, y by B लिखा। B चूंकि limiting reagent था ये तो कंज्यूम हो गया, खत्म हो गया, इसलिए जीरो। और इसके सामने भी मुझे क्या लिखना पड़ेगा, y by B। Now the question is कि करना क्या है, जो आपको मोल्स गिवन होगा उसको उसके स्टोइकियोमेट्री से डिवाइड कर करके उनमें कंपेयर कर लेंगे कौन कम है, जो कम है उसको सम में नीचे में लिख देना, that means multiply कर देना। और क्या करना है, जो इसका स्टोइकियोमेट्री है उसको इसमें मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये आपको मोल्स ऑफ ई फॉर्म्ड आ गया। वैसे ही अगर मुझे डी का निकालना होगा तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इन दोनों में जो लेस आया है वो नंबर सब में मल्टीप्लाई होंगे इनटू जिसका मोल्स निकाल रहे हो उसका स्टोइकियोमेट्री, उसके आगे का नंबर। ध्यान से देखो तो ये आ गया, ये तो जीरो ही हो गया।
अब इसका अगर निकालना होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, ए यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये तो वो मोल्स है जो रिएक्ट हो गए, तो बचे कितने, तो लिए थे आपने कितने x, तो बचा कितना x minus A into Y by B. तो ये ट्रिक को अच्छे समझो, अभी मैं इसका एप्लीकेशन की बात करूंगा। Again I am telling very simple, जो मोल्स गिवन होंगे उसको डिवाइड करना है उसके करस्पॉन्डिंग स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से, फिर उन दोनों में जो लेस होगा वही limiting reagent होगा, उसी लेस वाले को सब में मल्टीप्लाई कर देना है, और जिसका मोल्स निकालने जा रहे हो उसको उसके स्टोइकियोमेट्री से मल्टीप्लाई कर देना है। तो आप देख सकते हो y by B अगर मेरा लेस है तो मैंने सब में y by B लिखा और इसका स्टोइकियोमेट्री e था तो इसे मल्टीप्लाई कर दिया, तो e के कितने मोल फॉर्म्ड हुए ये आ गया। वैसे ये d के कितने मोल्स फॉर्म्ड हुए ये आ गया, और यहाँ पे चूंकि ये रिएक्टेंट है इसके मोल्स कंज्यूम होंगे तो कितना बचा, लेफ्ट कितना हुआ, तो इतना तो रिएक्ट हो गया, A into Y by B लिया था हमने कितना x, तो x minus this, ये जो भी नंबर आएगा ये लेफ्ट है, और ये तो limiting reagent है, खत्म हो गया तो ये जीरो हो जाएंगे। अब सबके मोल्स आ गए तो फिर इससे आपको दूसरा चीज़ पूछा जा सकता है, मोल्स पूछ लिया तो यही आंसर हो जाएगा, नंबर ऑफ पार्टिकल पूछ लिया तो एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, मास पूछ लिया तो मॉलिकुलर वेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, वॉल्यूम पूछ लिया तो बाईस पॉइंट चार लीटर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो बाकी आप जो पूछेगा एक बार मोल आ गया तो फिर सब कुछ आ चुका है। नाउ अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन की। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन लिया है कि three A plus two B gives you five C plus six D. Now the question is कि आपको six moles of A given है और एट मोल्स ऑफ बी, तो आपको पूछा जा रहा है कि सी के मोल्स कितने होंगे एंड डी के मोल्स कितने होंगे। देखो मेरे सिंपल tricks आप कैसे करोगे। हमने आपको क्या बताया था कि जो मोल गिवन होंगे उसको आप डिवाइड कर देंगे उसके स्टोइकियोमेट्री से, तो ये सिक्स बाई थ्री हो जाएगा, ये एट बाई टू हो जाएगा। ध्यान से देखो तो सिक्स बाई थ्री आपका कितना हो गया टू, और एट बाई टू कितना हो गया फोर। तो आप देख सकते हो इन दोनों में स्मॉल कौन है, स्मॉल हो गया आपका ये। तो अगर मुझे इसका मोल्स निकालना है सी का, तो डायरेक्ट ये नंबर टू और इसका स्टोइकियोमेट्री फाइव, तो कितना हो गया टेन मोल्स आंसर आ चुका है। वैसे अगर मुझे इसका निकालना होगा तो ये टू सब में मल्टीप्लाई होंगे और इसका स्टोइकियोमेट्री सिक्स, तो कितना हो जाएगा इसके ट्वेल्व मोल्स इसके बनेंगे। Very simple. इसका पूछेगा तो क्या हो जाएगा जीरो, क्यों? क्योंकि वो तो limiting reagent था, खत्म हो गया। अब इसका बी का क्या पूछा जाएगा कि कितना मोल्स बना बचा और कितना मोल्स रिएक्ट हुआ। तो अगर रिएक्ट हुआ की बात करेंगे तो सेम वही पॉइंट टू इंटू इसका स्टोइकियोमेट्री टू, तो फोर मोल्स तो क्या हो गया ये रिएक्ट हो गया। अगर मुझसे पूछा जाए कि बचा कितना, तो मैंने लिया था कितना एट मोल्स, तो क्या करूँगा एट माइनस this, तो फिर ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा लेफ्ट मोल्स। तो I hope समझ में आया होगा। नाउ एक और क्वेश्चन मैंने लिया है कि एच टू के एट ग्राम ओ टू के सिक्सटी फोर ग्राम के साथ रिएक्ट करेंगे तो वाटर के कितने मास प्रोड्यूस होंगे। तो कुछ बच्चे ऐसे ही सॉल्व कर देते हैं, तो ये तो बिल्कुल गलत, मास में कभी भी सॉल्व नहीं करना, ऑलवेज आपको मोल्स में सॉल्व करना है। सेकेंड थिंग कि ये ट्रिक तभी अप्लाई करना है जब आपकी रिएक्शन बैलेंस हो। यहाँ पे आपकी रिएक्शन बैलेंस नहीं है क्योंकि इधर दो ऑक्सीजन है, इधर एक ऑक्सीजन है, तो पहले आप बैलेंस करो, तो इधर दो है तो इधर टू लगाओ और यहाँ पे भी आपको टू करना पड़ेगा। अब ये रिएक्शन हो गई बैलेंस। ये मास गिवन है तो कोई बड़ी बात नहीं है, बस आपका एक स्टेप और बढ़ा दिया। तो पहले आप मोल्स निकाल लें इसके, तो इसके मोल्स कितने हो जाएंगे एट बाय इसका मॉलिकुलर वेट टू, तो इसके मोल्स हो जाएंगे फोर, और इसका सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाय इसका मॉलिकुलर वेट थर्टी टू, तो इसके मोल्स हो जाएंगे आपको टू। ध्यान दें कुछ बच्चे क्या कर देते हैं, eight divided by two to the four कर देते हैं, वो नहीं करना। ये जो नंबर आ रहे हैं ये आप लेके आ रहे हैं बैलेंसिंग के लिए, मॉलिकुलर वेट is fix, तो हमने मॉलिकुलर वेट से डिवाइड किया है। तो कहने का मतलब एक स्टेप कैसे बढ़ गया कि अगर ये आपको फोर mole दे देता और ये टू मोल्स दे देता तो फिर आप इजीली कर लेते। अब आपको क्या करना मालूम है, एक स्टेप आपको करना है कि फोर डिवाइडेड बाई टू करना है और टू डिवाइडेड बाई इसके आगे कुछ नहीं है तो क्या है वन, तो ये करना है। तो ये फोर बाई टू कितना हो गया टू, और ये भी कितना हो गया टू, तो दोनों सेम आ गए, तो फिर इसका मतलब दोनों ही limiting reagent है। That means reaction hundred percent आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जा रहा है, इन the sense दोनों ही कंप्लीटली रिएक्ट हो जा रहे हैं। तो दोनों ही जब सेम आ जाए तो दोनों ही limiting reagent है, किसी से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमें इसका निकालना है तो इसका कैसे निकालेंगे बताओ, इन दोनों में दोनों सेम ही है, तो टू इंटू इसका स्टोइकियोमेट्री टू, तो कितना आ गया फोर मोल्स आ गया। लेकिन आपको मोल्स नहीं पूछा है, उसने पूछा क्या है कि इसका कितना मास होगा। तो हम ऑलवेज पहले मोल्स निकाल लेंगे, चूँकि चार mole है तो you know कि मास कितना हो जाएगा फोर इंटू वन mole का मास कितना हो जाएगा वाटर के एटीन, तो फोर इंटू एटीन मतलब सेवेंटी टू ग्राम प्रोड्यूस होगा आपको। तो it's very simple कि आप देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ। Now next question पे जाते हैं कि अगर एन टू और एच टू रिएक्ट करके एन एच थ्री दे रहा है और आपको क्वेश्चन में गिवन है कि एन टू के एट mole लिया और एच टू के सिक्स mole, तो एन एच थ्री के कितने मोल्स मिलेंगे। तो अगेन अभी आप डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर सकते उस ट्रिक से क्योंकि रिएक्शन बैलेंस नहीं है, रिएक्शन should be balance. तो रिएक्शन को हम बैलेंस कर सकते हैं, यहाँ पे दो नाइट्रोजन है तो यहाँ पे टू करना पड़ेगा, हाइड्रोजन सिक्स हो गए तो यहाँ पे थ्री करना पड़ेगा, और यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन। उसके बाद आपको सिंपल है, मोल्स गिवन है तो एट को मैं डिवाइड कर दूंगा वन से और सिक्स को डिवाइड कर दूंगा थ्री से। अब देख सकते हो तो ये एट हो गया और ये टू आ गया, ये एट ही रह गया और ये टू हो गया, तो that means less या स्मॉल ये हो गया। तो इसका मोल्स मुझे निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, this one two into इसका stoichiometry two, that is four moles इसके आंसर हो गया। देखो कितना इजी वे में हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर कि हाइड्रोकार्बन हो गया, ये कार्बन हाइड्रोजन से बना हुआ, हाइड्रोकार्बन को ऑक्सीजन में बर्न किए तो ऑलवेज कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिलेगा। तो अगर मैं four moles C three H eight का ले रहा हूँ और fifteen mole one five fifteen mole अगर मैं आपका ऑक्सीजन ले रहा हूँ तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर कितने मिलेंगे, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो अगेन ये रिएक्शन बैलेंस नहीं है, तो इस रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए भी एक सिंपल सा ट्रिक है, आप चोर वर्ड याद रखेंगे। चोर वर्ड का मतलब क्या है, पहले कार्बन को बैलेंस करेंगे फिर हाइड्रोजन को, तब जा कर के ऑक्सीजन को आपकी रिएक्शन हो जाएगी बैलेंस। तो कार्बन को पहले बैलेंस करना है, तीन है तो यहाँ पे क्या कर दोगे, थ्री लगा दोगे। उसके बाद हाइड्रोजन को करना है, इधर कितना है एट, तो यहाँ पे क्या करोगे फोर लगा दोगे। उसके बाद ऑक्सीजन को, तो ऑक्सीजन कितना हो गया सिक्स और फोर टेन, तो इधर कितना करोगे फाइव, अपना आप रिएक्शन हो गए बैलेंस। तो ये भी एक तरीका दिया है कि चोर वर्ड से याद रखना है, पहले कार्बन को फिर हाइड्रोजन को फिर ऑक्सीजन को बैलेंस करना है इन केस ऑफ हाइड्रोकार्बन वाली रिएक्शन में। नाउ इसका कुछ कोफिशिएंट कुछ नहीं है तो वन, तो यहाँ पे क्या करोगे फोर बाई वन, यहाँ पे क्या करोगे फिफ्टीन बाई फाइव, तो ये फोर हो जाएगा और ये आपका थ्री हो जाएगा। तो लेस कौन हो गया ये वाला, that means ये क्या हो गया आपका limiting reagent. तो अगर मुझे इसका मोल्स निकालना था तो क्या हो जाएगा थ्री, जो ये लिमिटिंग वाला था, इनटू इसका स्टोइकोमेट्री भी थ्री है तो इसके कितने मोल्स हो गए नाइन मोल्स आंसर। इसका निकालना होगा तो limiting reagent वाला थ्री इनटू इसके फोर है तो कितना हो गए ट्वेल्व मोल्स। तो आप देख सकते हो कि मैं कितना इजी वे में कैलकुलेशन कर रहा हूँ, कुछ नहीं करना है, जो मोल्स गिवन है उसको डिवाइड कर देना उसके स्टोइकोमेट्री से, और जिसका निकालना है तो उसके स्टोइकोमेट्री को मल्टीप्लाई कर देना है लेस वाले में, बस ये ध्यान रखना। नाउ जाते जाते एक ज्ञान की बात कि अगर आपको इस टाइप से प्रॉब्लम आ जाए, N two H two gives you N H three और एन टू के मैंने सिक्स लीटर लिए और एच टू के ट्वेल्व लीटर, तो अमोनिया के कितने लीटर मिलेंगे। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं डायरेक्ट सॉल्व कर देते हैं, वो तो गलत हो गया क्योंकि रिएक्शन बैलेंस नहीं है। सेकेंड थिंग कि हम वॉल्यूम में डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि सब में आपको सेम नंबर बाईस पॉइंट फोर से डिवाइड करना पड़ेगा मोल्स लाने के लिए, तो वो सब में सेम नंबर से डिवाइड है इसलिए फ़र्क नहीं पड़ेगा, कैंसिल हो जाएगा। तो डायरेक्ट वॉल्यूम में सॉल्व हम कर सकते हैं। तो पहले तो इस रिएक्शन को बैलेंस कर लेना, that's very easy. यहाँ पे एक ही नाइट्रोजन, यहाँ पे दो है तो टू करेंगे, सिक्स हाइड्रोजन हो गए तो थ्री करेंगे और इधर वन है, तो ये रिएक्शन बैलेंस हो गई। अब हम डायरेक्ट वॉल्यूम में सॉल्व कर सकते हैं वैसे ही जैसे मोल्स में करते हैं, तो वही इसलिए मैंने ये पहला पॉइंट लिखा है ज्ञान के बात में कि you can solve mole problem in volume directly. आप वॉल्यूम में डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैं करके बता रहा हूँ। तो सिक्स बाई क्या करूँगा वन, और ट्वेल्व बाई क्या करूँगा थ्री, तो ये सिक्स हो जाएगा और ये फोर हो जाएगा। तो लेस कौन हो गया, ये फोर। तो इसके वॉल्यूम अगर मुझे निकालना है तो क्या हो जाएगा, इसका लेस नंबर इन दोनों में जो इंटू इसका स्टोइकियोमेट्री टू, तो इसका कितना लीटर बनेगा, एट लीटर। डायरेक्ट आप वॉल्यूम में सॉल्व कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि सभी में सेम नंबर से डिवाइड होता तो वो कैंसिल हो जाता। Now second point कि कभी भी mole concept में ये भी ध्यान रखना है कि ऑलवेज मास कंजर्व होते हैं रिएक्शन में, not mole. कुछ बच्चे ऐसा समझते हैं कि इधर कितना mole बना उतना mole उधर ही बनेगा। mole कभी भी कंजर्व नहीं होता, ऑलवेज मास कंजर्व होते हैं। जिसके लिए मैं एक एग्जांपल लेकर के भी समझा रहा हूँ कि H two O two gives you H two O. अब अगर सपोज करो ये रिएक्शन तो बैलेंस नहीं है, तो बैलेंस हम इजीली कर सकते हैं, इधर टू लगा करके इधर टू, ये रिएक्शन हो गया बैलेंस। अब फोर ग्राम मतलब क्या हो गया, इसका कितना मोल्स हो जाएंगे, टू मोल्स हो जाएंगे। और थर्टी टू ग्राम मतलब कितना हो जाएंगे, वन मोल्स। कभी भी मास में सॉल्व मत कर देना कि फोर बाई टू कर दिया thirty two by one, mass में कभी भी सॉल्व नहीं करना, ऑलवेज मोल्स में या फिर आप वॉल्यूम में कर सकते हो। तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा, टू बाई टू और इधर वन बाई वन, तो ये भी वन हो गया बाय the way और ये भी वन हो गया, तो कोई भी limiting reagent ले सकते हैं। तो इसका जो आप मोल्स निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, वन इंटू इसका स्टोइकियोमेट्री टू, तो ये हो जाएगा टू मोल्स। तो अगर आप ध्यान से देखो तो स्टार्टिंग में हमने कितना लिया था, thirty two plus four, total मैंने कितना लिया था, थर्टी सिक्स ग्राम। तो at the end of reaction भी हमें मास उतना ही मिलना चाहिए। इसका तो जीरो हुआ, इसका भी जीरो, कुछ बचा ही नहीं। ये मिला दो मोल्स मतलब two into eighteen, that means thirty six gram. तो at the end of reaction thirty six plus zero plus zero that means thirty six, और स्टार्टिंग में भी थर्टी सिक्स था, तो आप देख सकते हो मास हमारा क्या हो चुका है, कंजर्व। तो ऑलवेज रिएक्शन में मास कंजर्व होते हैं। तो I hope मेरा ये जो mole concept का ट्रिक है वो आपको बहुत पसंद आया होगा। इस ट्रिक से आप mole concept के किसी प्रॉब्लम को बहुत ईजी वे में कर सकते हो। आप हमसे इसी तरह जुड़े रहिए और हमारी वीडियो को शेयर करते रहिए। Thank you.